हालो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टू फूट्स अ पिटनेस, आज है आपड़े बना विश्यू, तिक्खी चटा के दार लसन्नी चटनी साथे एकदम नवी रीते मेथी ढोकड़ी नू शाक, आशाक माटे आपड़े ढोकड़ी बना विश्यू, ये एकदम सरस पोची रूजी विबन से, अने इनो स्वाद एटलो सरस असे, कि साकनो स्वाद 100 गणो वदारी देश्यू, तो चालो नाना मोटा सवने भावे एवु स्वादिस्ट मेथी ढोकड़ी नू शाक बनावानू शरू करिये, रेसिपीगा में तो बडियोंने लाइक अने शेर करवानू पिल्कल ना बुलता, तो होवे साउथी पहला बालकोती लई वडिलो सुधिना बद्धाने भावे एवु स्वादिस्ट लीली मेथी अने टोकड़ी नू शाक बनावा माटे अहिया में बैक अप जिटली मेथी ली दीचे, ताज्या एकदम फ्रेश रि पान लेवाना एन्य सारिरीते साफ करी औने पच्छी एने धोई लेवाना, मेथीनी भाजीने एकदम सारी रिते धोईलो पच्छी जने समार्वानी, जेती मेथीनी भाजी मारहेला दर्रेक पोषक तत्वो, जडवाई रहे तुआ रीते एकदम बारी केवी आपड़े मेथीनी भाजी ने समारी लेशु। तो एकदम सरस बत्ती मेथीनी भाजी समाराई गई छे, हवे आपड़े शाकमा उमेरवा माटे एकदम सरस तिखी चटाके दार लसन्नी चटनी बनावीशु। तो एना माटे आपड़े खाणी दस्तार लेशु। अने खाणी माँ आपड़े आट्थी दस कड़ी जेतलू लसन्नों मेरी देशु। साथे आपड़े चटनी माँ सैजेवो नटी स्वाद अपपा माटे औने शाकनो रसो एकदम घट्टो बनावा माटे एक टेबल स्पुन्जितला सफेत तल लेशु, अड़दी टी स्पुन्जितलू जीरू लेशु, एक टेबल स्पुन्जितलू धना जीरू पावडर औन साथे आललसर्नी चटनी ने फ्रीज मा तमें आट्थी दस दिवस्तुदी स्टोर करी शाको छो, अत्यारे आललसर्नी चटनी ने शाक बनावा माटे अपड़े एक मिक्सिंग बोल माले लेशु, औने फरी आमा अपड़े अड़दा टेबल स्पुन्जितलू धनजीरू पा पड़ो मिर्शो, तो साकना बत्ता स्वाद बैलेंस दही जशे, त्रोन मोटी चमची जिटलू दही उमेरी देशु, औने 32 वस्तुने सारी रिते मिक्स करी लेशु, अहिया तमे दही ना बदले अड़दा कब जिटली घाटी चाश पन लई शको छो, पड़ा आश आकमा द दही नो स्वाद एकदम सरस्त लाग से, तो दई अने मसाला ने एकदम सारी रिते मिक्स करी देशु, तो यह तमे जोही शको छो, एकदम पॉफेक्ट इवी मसाला साथे मिक्स थाई, अने दही नी पेस्ट तैयार थाई गई चे, आपेस्ट ती साकनो स्वाद 100 गणोवदी जशे, अने मसाला पन एकदम सारी रिते शाक मा भड़े जशे, हवेसाक बिनावा माटे आपड़े एक जाड़ा तळय वाड़ी कड़ाई मा वन फोर्थ कपजेटलू तेल गरम करवा मुकी देशु, अने तेलने आपड़े एकदम सारी रिते गरम थवा देशु, तो एकद तमे आदू मर्चा तमारी पसंद प्रमाणे बतारे के ओचा करी शको छो, बै जीना कापेला लीला मर्चा उमेरे इशु, वन फोर्थी स्पूंजेटली हिंगो मेरी देशु, अने शरस आदू मर्चा सतलाई तिया सुधी अने थवा देशु, तो ये तमे जोई शको छो, एकदम सरस आदू मर्चा नो कलर्ट बदलाए गयो छे, ग्यासनी फ्लेंग एकदम स्लो करी देशु, अने आपड़े जेद दहीं साथे मसालानी पेस्ट तयार करी छे, ए बद्ती पेस्ट आस्टेज पर तेलमा उमेरी देशु, अने तमे जियारे आदैं वाली पेस्ट ते स्मूधरे तो यह तमें जोई शको छो एकदम सरस दही गरम थी उतिया सुधी में आरीते कंटीन्यू चलावता चलावता एकदम सरस पेस्ट ने कुप करीली दी छे आरीते ब्याती त्रोन मिनिट मा उपरनी साइट सरस तेल दिखावा मंडियू छे तो हवे आ स्टेज पर परदा कब जेटली टामेटानी प्योरी उमेरी देशु बहे मिडियू साइज ना टामेटाने मिक्षेर जयानमा क्रश करी अने आरीतनी प्योरी तैयार करीली दी हती हवे आ प्योरीने आरीते सरस तेल चुटू पड़े त्यां सुधी थवा देशु तो लगबग त्रणती चार मिनिट मा एकदम सरस तेल चुट्टू पड़ी गयू छे तो हवे आ स्टेज पर आपड़े जे मेथीनी पाजी समारी ने राकी छे एना उमेरी देशु अने मेथीनी पाजी ने एकदम सारे रिते आपड़े तैयार करीली ग्रेवी साथे मिक्स करी देशु तो हैं ताम कब जेटलू हाथ ती टच करी शक्ये एटलू गरम पाणी उमेरी श्यो गरम पाणी तमे उमेरी श्यो तो साक एकदम जल्दी थी बनी जर्षे औने रसो पन एकदम सरस खाट्टो थर्षे तो यह तमे जोई शको छो गरम पाणी उमेरी बत्तु सारे रिते मिक्स करी डोकडी बनावा माटे एक मिंकसेंग बोल मां बैटर बनावीए तो बैटर बनावा माटे अहीं में 18 कप जिटलो चना नो लोटली दोचभे अहीं तम्हें जिटलो चना नो लोटले ता होई एना क्रत्ता डोड गणू तमारे चास के पाणी लेवानू तो पेल्ला में अड़दो कप खाट्टी चाश उमेरेली छे, खाट्टी चाश उमेर वाती डोकली नो स्वाद एकदम सरस लागे छे, तो चाश उमेरी सारी रिते चाशने मिक्स करी देशो, अनि पछी आपड़े आमा एक कप जेटलू पाणी उमेरी देशो, तो आ बेटर ए स्मूध बेटर तैयार करेली दू छे, हवे आपड़े बेटर मा एक टेबल स्पुन्जितलू ताना जीरू पावडर, अड़दी अड़दी टीस्पुन्जितलू लाल मच्चू पावडर, वन फो टीस्पुन्जितली हिंग, अने अड़दी टीस्पुन करता थोड़ो हड़दर पावडर लेशु, साथे स्वात प्रमाणे मिठोव मेरी देशु, अने हवे टोकली ना एक दम सारा देखाव माटे, बेथी त्रों टेबल स्पुन्जितली कोथ मीरू मेरी देशु, 32 वस्तुने सारी रिते मिक्स करी लेशु, अने ही आपड़ू आठोकली नू बैटर बिल्कुल तैयार छे, हवे एक दम पॉफेक्ट एवी ढोकली बनावा माटे आपड़े नौन स्टिक कड़ाई लेशु, जो नौन स्टिक कड़ाई ना होईतो रेगिलर कड़ाई मा पन बनाविश्या काई, पन नौन स्टिक कड़ाई लेशो तो बैटर बिल्कुल चीपक्से नै, अने टोकली एक दम पॉफेक्ट बनसे, तो टोकली बिनावा माटे कड़ाई मा आपड़े एक टेबल स्पूझेटलू तेल गरम करवा मुखी देशु, तेल गरम थाई, एटले आपड़े गरम तेलमा बै लीला मर्चा, एक इंच आदुनो टोकडो अने त् यार करेलू ढोकली नू बैटर आरीते उमेरता जशु, तो गैसनी फ्लेम मिडियम राखवानी छे, अने मिडियम फ्लेम पर आरीते तमें बैथी त्रोन मिनिट चलावशो, एकले बद्तू बैटर जेचे, एक दम सरस आरीते खाट्टू थवा मांशे, अने जेवो तमें ल किछुने एकदम स्मूध बनावा माटे एक टेबल स्पून जेटलू तेलू मेरी बत्तीर वस्तूने सारी रिते मिक्स करी देशु, तमे लास्ट मा थोडू तेलू मेर्शो, तो साइट पर जे लोट हसे, एपण सरस पेगो थई जशे, अने ढोकली पन एकदम स्मूध बनी जशे, तो तमे जोई शकोचो एकदम सौफ्ट एवी डोकली तयार थाई छे, हवे ग्यासने बन करी देशु, अने आ ढोकली ने सेट करवा माटे एक प्लेट मा आपड़े आरिते थोडू एवु तेल लगावी देशु, अने हवे तेल ती ग्रिस करेली प्लेट मा डोकली ना मिश्रण ने ट्रांसफर करी देशु, अहिया तमारे डोकली नो पीस चिटलू जाडू के पातलू जोवे, ए प्रमाणे तमारे आईया प्लेट मा डोकली ने सेट करवानी छे, तो में अतियारे मिडियम एवी डोकली ने सेट करेली छे, हवे आ मिश्रण ने आर કે મોટુ કરીશકો છો મે ત્યારે આરીતના મેડિયમ પીસ કરીયા છે અને તમે જો ટોકળી એક દમ સરસ પોચી રોજેવી બની છે અને આ ડોકળી તમી જેરે શાકમા ઉમિર્શો ત્યારે શાકનો સવાર એક દમ સરસ આઉસઈ તો આપણ્યામાજે દઈ ઉમેરેલું છે એનું પાણી અલગ ના થાય અને શાક એક દમ સરસ બને તો મિઠુ ઉમેર્યાપચી આપણે તાયાર કરીલી ડોકળી ઉમેરી દેશું અને આપણે જે ડોકળી બનાવી એમાતી મે ડોકળી અલગ રાખી છે તો એ ડોકળી નો આપણે આરીતે થોડો બોકો કરીના ઉમે રીશ્યું જેનાતી સાકનો પેલી કોતમીરો મેરી દેશું અને ગર્માગરમ આ શાકને સર્વિં ગોલમાં ટ્રાંસ્ફર કરી દેશું તો મેતમે જોઈ શકો છો એક્દમ સરસ કાઠ્યા વાડી સ્ટેલ થી મેથી ઢોકળીનું શાક બલ્કુલ તયાર છે જારઓચે